ओके, अभी तक भी oil painting को लेके अगर आपको कंफ्यूजन है तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने आई हूँ। केवल पाँच चीज़ों से हम शुरू कर सकते हैं हमारी oil painting. तो आज हम बात करेंगे उन्हीं पाँच चीज़ों के बारे में, ठीक है। बहुत ही छोटा सा वीडियो है ये आप लोगों के लिए, पर बहुत ही यूजफुल होने वाला है अगर आप oil painting करने की सोच रहे हैं। क्योंकि oil painting में क्या होता है, हम सोचते हैं कि बहुत सारा मटेरियल लगने वाला है और ये क्या है, बड़ा ही कंफ्यूजन है, समझ नहीं आ रहा है कि oil painting की शुरुआत कैसे करें, ठीक है। उस पर एक सेपरेट वीडियो मैंने बना रखा है वैसे, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको शेयर करूंगी केवल पांच चीजें जिससे हम हमारी oil painting की शुरुआत कर सकते हैं।
तो सबसे पहले तो आप लोगों को ये अनाउंस करना चाहूँगी कि Online Painting Classes अवेलेबल हैं। अगर आप acrylic painting, water colour painting या oil painting सीखना चाहते हैं, बिगनर हैं अगर आप, तो आप Online Painting Classes ज्वाइन कर सकते हैं और उसका डिटेल आपको मिलेगा नीचे जो WhatsApp नंबर है इसके ऊपर आप मुझे WhatsApp करके डिटेल आपको मिल जाएगी। ओके, फ़ोन मत करिएगा प्लीज़, आप बस आ, मुझे WhatsApp करिएगा तो मैं आपको डिटेल्स दे दूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से आप पेंटिंग मुझसे सीख सकते हैं ज्वाइन करके, अगर आप बिगनर हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर जो आ, हम बात करने वाले हैं, ऐसे फाइव मटेरियल मैं बताऊंगी आपको, पांच चीज़ें बताऊंगी जिसको हम, इन पांच चीज़ों की ही ज़रूरत है बस हमको। जब हम oil painting करेंगे तो हमको केवल इन पांच चीज़ों की ज़रूरत है। तो आज हम इस वीडियो में केवल उन्हीं पांच चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी से शुरू कर देते हैं वीडियो को, और वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, बिगनर्स के लिए है ये वीडियो केवल। तो जो oil painting करना चाहते हैं, जो चीज़ों को लेके कंफ्यूज हैं, वो उनके लिए मैंने ये वाला वीडियो बनाया है, ठीक है। फाइव चीज़ें यहाँ पर बताऊंगी आपको। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं ब्रशेस से, ठीक है। तो बहुत सारे ब्रशेस हैं मेरे पास, मैं आपको पहले अपने ब्रशेस दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से बहुत सारे ब्रशेस हैं, लेकिन हमको इतने सारे ब्रशेस की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर हम बिगनर हैं तो हम हम अगर बिगनर हैं तो हमको कुछ ब्रशेस की रिक्वायरमेंट रहेगी। वैसे मैंने एक oil painting मटीरियल के ऊपर कंप्लीट वीडियो बना रखा है, तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो आप ज़रूर जाकर देखिएगा। उस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिटेल में एक एक चीज़ के बारे में एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर इतने सारे ब्रशेस की हमको रिक्वायरमेंट रहती है जब हम आ, किसी भी तरह की पेंटिंग करते हैं। तो क्या ये सही है? नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है। हमको बहुत ही थोड़े से ब्रशेस की रिक्वायरमेंट रहती है जब हम किसी भी तरह की पेंटिंग की शुरुआत करते हैं तो, ठीक है। बहुत थोड़े से ब्रशेस की रिक्वायरमेंट है, इतने से चल जाएंगे। तो इतने से ब्रशेस आप बाय करके और अपने पेंटिंग जर्नी की शुरुआत कर सकते हैं। इसमें कुछ आपको फ्लैट ब्रशेस चाहिएंगे और कुछ आपको राउंड ब्रशेस चाहिएंगे, तो इतने से ब्रशेस यहाँ पर रिक्वायर्ड रहते हैं। ठीक है, कोई भी ब्रांड के आप नायलॉन ब्रशेस चॉइस कर सकते हैं, फेबल कैसल चॉइस कर सकते हैं, डोम्स चॉइस कर सकते हैं, किसी भी तरह के कम रेंज के आप नायलॉन ब्रशेस से शुरुआत कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर स्टूडेंट ऑयल पेंट्स दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये स्टूडेंट ऑयल पेंट्स का सेट है जिसमें जो ट्वेल्व सेट्स आता है वो बाय कर सकते हैं आप, या तो या फिर आप ये जो आर्टिस्ट ऑयल पेंट्स का सेट है ये भी बाय कर सकते हैं। ये भी ट्वेल्व ही है, ट्वेल्व जो शेड्स हैं उसके अंदर ही है ये। नाइन एम एल की एक छोटी सी ट्यूब आती है इसके अंदर, लेकिन ये जो ट्यूब है ये बहुत ही सफिशेंट रहती है जब हम बिगनर हैं और जब हमको पेंटिंग स्टार्ट करनी है तो ये वाला सेट बहुत ही ज़्यादा सफिशेंट रहता है। तो इस तरह के सेट बाय कर सकते हो आप आराम से। ठीक है, केवल पांच चीज़ों की रिक्वायरमेंट है देखिए हमको जब भी oil painting की शुरुआत करनी है। ठीक है, ज़्यादा आपको चीज़ें बाय करनी ही नहीं है। तो ब्रशेस चाहिएंगे, पेंट्स चाहिएगा यहाँ पर, तो और यहाँ पर चाहिएगा हमको लिनसीड ऑयल जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। लिनसीड ऑयल को हम मिक्स करते हैं इसके अंदर। ये जो पेंट होते हैं ये इनका पिगमेंट ऑयल के अंदर मिक्स होता है, इसलिए इनको हमको मिक्स करना होता है ऑयल के साथ। ठीक है, एज अ मीडियम जो हम यूज़ करेंगे वो लिनसीड ऑयल यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको लिनसीड ऑयल की रिक्वायरमेंट रहेगी जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लिनसीड ऑयल यहाँ पर ये जो सिक्सटी एम एल का बॉटल मैंने आपको दिखाया, ये बॉटल आप यूज़ करेंगे लिनसीड ऑयल का, और इसकी जो कॉस्ट है ये फिफ्टी फाइव रुपीज़ है। इसको आप किसी भी पैलेट के ऊपर मिक्स कर सकते हैं, इस तरह की वुडन पैलेट आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास वुडन पैलेट नहीं है तो नॉर्मल घर के अंदर जो भी प्लेट या ट्रे एक्स्ट्रा में है जो वेस्ट हो रही है उस उसके ऊपर भी आप शुरुआत कर सकते हैं। हमारी जो बिगनर्स के लिए है क्योंकि ये वीडियो, तो बिगनर्स आप उसके ऊपर भी पेंट मिक्स करके शुरुआत कर सकते हैं अपनी पेंटिंग जर्नी की। ठीक है, तो यहाँ इस तरह से लिनसीड ऑयल देखिए, मैं जो लिनसीड ऑयल यूज़ करती हूँ वो ये वाला रहता है, थोड़ा सा फास्ट ड्राइंग रहता है ये। ये विंसन एंड न्यूटन का लिनसीड ऑयल है, सेवेंटी फाइव एम एल है, और ये लेकिन ये बहुत कॉस्टली आता है। ठीक है, तो बिगनर्स को मैं सजेस्ट नहीं करूँगी कि ये बाय करें, सेवन ट्वेंटी रुपीज़ का है ये। आप नॉर्मल फिफ्टी फाइव रुपीज़ वाले लिनसीड ऑयल से जो कैमलिन कोयोको का है इससे शुरुआत कर सकते हैं। इसी के अंदर फास्ट ड्राइंग भी आता है, उस उसको भी यूज़ कर सकते हैं आप, वो हंड्रेड रुपीज़ का आ जाता है अराउंड। ठीक है, ये देखिए जो पेंट्स मैं आपको दिखा रही हूँ, आर्टिस्ट ऑयल पेंट्स है ये, और ये अराउंड यहाँ पर फोर हंड्रेड रुपीज़ लिखा हुआ है इसके अंदर, तो ये फोर हंड्रेड का पूरा सेट आता है। इसी तरह जो स्टूडेंट्स के ऑयल सेट है वो थ्री हंड्रेड का सेट आता है, तो हंड्रेड रुपीज़ का दोनों में चेंज है दोनों में जो डिफरेंस है वो हंड्रेड रुपीज़ का है। इस तरह के सिंथेटिक एयर ब्रशेस चाहिए हमको थोड़े से। तो बहुत ही कम आप जैसे राउंड ब्रशेस का एक सेट बाय कर सकते हैं और फ्लैट ब्रशेस का एक छोटा सा सेट बाय कर सकते हैं और आप शुरुआत कर सकते हैं अपनी पेंटिंग जर्नी की, ठीक है। उस वाले वीडियो को अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको बहुत डिटेल में सारी चीज़ें मिलेंगी। तो आप चाहें तो उस वीडियो को एक बार चेक कर सकते हैं चैनल के ऊपर जाकर, तो आपको काफ़ी सारी चीज़ों की डिटेल मिल जाएगी अगर आप oil painting के अंदर बहुत डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं मटीरियल के रिगार्डिंग तो, ठीक है। इसका कैप मैं यहाँ यूज़ करती हूँ, देखिए इसके अंदर आपको ऑयल दिख रहा होगा ड्राई किया हुआ, तो मैं ये ऑयल जो लिंसिड ऑयल है इसमें डाल देती हूँ और फिर मैं इसको एज अ मीडियम यहाँ यूज़ करती हूँ। जब भी, भी हम मेरे को मिक्स करना होता है इसको अपने ऑयल पेंट्स के साथ। तो इस तरह से हम बड़ा वाला लिड भी ले सकते हैं किसी बॉटल का, तो ये वाला लिड भी बहुत अच्छा रहता है। इस, इस केवल उतना ही पेंट निकालिए जितने आप, जितना ऑयल आपको रिक्वायर्ड है, केवल उतना ही ऑयल निकालिए, ठीक है। ज़्यादा ऑयल नहीं निकालना होता है जब हमको मिक्स करना होता है पेंट्स के अंदर। ये टर्पेंटाइन ऑयल है, टर्पेंटाइन ऑयल यूज़ आता है ब्रशेस को क्लीन करने के लिए। तो इस तरह का डिस्टिल टर्पेंटाइन ऑयल आप यूज़ कर सकते हो कैमल का। इसके अलावा स्पिरिट आता है वो भी यूज़ कर सकते हो, स्मेल अगर नहीं चाहिए तो मैं यूजुअली स्पिरिट यूज़ करती हूँ, ठीक है। टर्पेंटाइन ऑयल को हम एक कंटेनर में निकाल सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए ये कंटेनर है, इसमें निकाल रखा है मैंने। टर्पेंटाइन ऑयल के अंदर स्मेल होती है तो थोड़ा सा मैं अवॉइड करती हूँ यूज़ करना, इससे बेटर ऑप्शन रहता है स्पिरिट यूज़ कर लीजिए। लेकिन टर्पेंटाइन ऑयल जो है वो कॉस्ट इफेक्टिव होता है, हाँ ये बात ज़रूर है। तो इसलिए जो स्टूडेंट्स हैं बिगनर वो टर्पेंटाइन ऑयल यूज़ करना पसंद करते हैं। फिफ्टी रुपीज़ का ये टर्पेंटाइन ऑयल की बॉटल रहती है, ठीक है। सिक्सटी एम एल बॉटल है, क्वांटिटी बहुत है, sixty M L quantity beginners के लिए शुरुआत। इस तरह के कंटेनर में डाल लीजिए और उससे आप आराम से ब्रशेस को क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके अलावा जो मेन हमको रिक्वायरमेंट रहती है वो है सरफेस। तो सरफेस किस तरह का यूज़ कर सकते हैं, इस तरह से कैमल का देखिए कैनवस पैड्स आते हैं, ये यूज़ कर सकते हैं आप। एक बार ढंग से दिखा देती हूँ आप लोगों को ढंग से खोल के, ठीक है। तो आप अच्छे से अगर देखना चाहते हैं पूरा कंप्लीट वीडियो तो वो आपको मिल जाएगा, जो कंप्लीट oil painting मटेरियल का वीडियो है वो चेक करिएगा। तो इस तरह की आप oil painting बना सकते हैं, देखिए प्रैक्टिस वर्क कर सकते हैं। यहाँ कैनवस शीट्स आती हैं ऐसी पतली और ये प्राइम्ड होती हैं शीट्स, इसके ऊपर जैसो की प्राइमिंग ऑलरेडी लगी हुई होती है। ये कैमल का आर्टिस्ट पैड है और यहाँ पर ये देखिए ये वाला आर्टिस्ट पैड, इसका जो ये वाला आर्टिस्ट पैड है इसका आ, मुझे मटेरियल ज़्यादा अच्छा लगता है, इसका जो सरफेस है वो ज़्यादा अच्छा है, स्टिफ है इसका सरफेस, जैसो प्राइम्ड है ये भी, ठीक है। आपको मैं नीचे लिंक डालने की कोशिश करूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो भी मैंने मटेरियल दिखाया तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आप लिंक ज़रूर चेक करिएगा। ए फोर साइज़ है ये और हंड्रेड परसेंट प्योर कॉटन है ये, तो ये मुझे पसंद आता है, मैं ये यूज़ करती हूँ। तो अगर आप आर्टिस्ट कैनवस पैड है ये दोनों ही। अगर आप इंटरेस्टेड हैं मटेरियल में तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। इस तरह के कैनवस बोर्ड्स हम यूज़ कर सकते हैं। कैनवस बोर्ड्स बहुत ही फाइन फिनिशिंग देते हैं जब हम पेंटिंग करते हैं तो। इस पर एक्रेलिक पेंटिंग लिखा है, लेकिन आप इसको oil painting के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह के कैनवस बोर्ड्स को आप यूज़ कर सकते हो अपने oil painting के लिए। तो इन पांच मटेरियल की हमको रिक्वायरमेंट रहती है कुल मिलाकर जब हम किसी तरह की oil painting करना शुरू करते हैं तो। तो ब्रशेस की रिक्वायरमेंट रहती है, पेंट्स की रिक्वायरमेंट रहती है, लिनसीड ऑयल की रिक्वायरमेंट रहती है, टर्पेंटाइन ऑयल की रिक्वायरमेंट रहती है और सरफेस के लिए हमको या तो कैनवस पैड हो हमारे पास या कैनवस बोर्ड्स हो, बस इसकी रिक्वायरमेंट रहती है। ठीक है, कैनवस बोर्ड्स जो है वो प्राइम्ड लेना चाहिए हमको जब हम oil painting करते हैं। तो, तो ये कंप्लीट एक मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाया जहां कंफ्यूजन दूर हो सके आप लोगों को। और आप लोग तो thank you so much for watching और उम्मीद करती हूँ वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, जब तक आप आराम से अपनी पेंटिंग जर्नी की शुरुआत कर सकते हैं। और अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिएगा चैनल को, लाइक नहीं किया है वीडियो को और वीडियो यूज़फुल लगा है अगर यूज सच्ची में तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और मुझे फॉलो करिएगा इंस्टाग्राम पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।